market के सेंटिमेंट यहां पर बहुत ज़्यादा बुलिश हैं और अब 20,000 से लेवल जो है वो जल्द अचीव होते हुए निफ्टी में नज़र आ सकते हैं। लेकिन ऐसे में आपको किन सेक्टर्स पर फोकस करना चाहिए उसको यहां पर समझते हैं। फिलहाल अभी अगर देखते हैं तो निफ्टी पे यहां पर रेजिस्टेंस जो है वो 20,000 का है और सपोर्ट की बात करें तो वो है 19,680 रुपए का। फिलहाल अभी इंट्राडे चार्ट पे देखते हैं तो मूविंग इंडिकेटर्स चाहे वो आरएसआई, एमएसीडी, विलियम्स, ये सभी बाइंग जोन पे हैं और यहां से ज्यादातर जो सेक्टर सपोर्ट दे रहे हैं वो हैं ऑटो, बैंक, डिफेंस और रेलवे काउंटर। और इसके अगर स्टॉक्स देखते हैं तो इन सेक्टर के जो लॉन्ग टर्म के लिए बाय किए जा सकते हैं, आपको अच्छे रिटर्न्स दे सकते हैं, वो हैं SBI, HDFC bank, ICICI bank, Tata motor, Rico auto, Maruti, HAL, Paras defence, RVNL, IRFC, RailTel, ये ऐसे स्टॉक्स हैं जो कि यहां से लॉन्ग टर्म के लिए काफी अट्रैक्शन दिखा रहे हैं। और इस लेवल से अगर देखें तो लगभग 12 टू 15% के रिटर्न यहां से अब दे सकते हैं। तो दिवाली से पहले market में ये स्टॉक्स ऐसे हैं जिन्हें कि अपवर्ड मूव के लिए लिया जा सकता है।